कर दोस्तों आज हम पहुंचे हुए हैं सीता पूर के एक नए ने तो नहीं कह सकते करीब साल डेड़ साल हो चुका है जिसका नाम है क्लब रेंजर्स उसका गेट आप पीछे देखिए यह क्लब रेंजर्स सीता पूर से करीब तीन किलो मिटर आगे सीता पूर लखनो मार्क पर इस्तित है जो यहां पर एक स्थान है विजावर तो इस जगह पर पढ़ता है लोकेशन हम इसमें आपको डाल देंगे तो यह देख लिए उसका गेट है और यहां कुछ जब आप आएंगे इस रास्ते से आना होता है लगा देंगे यहां पर और इसके बाद फिर यह गेट है इंट्री यहां से लेंगे तीस उर्पाइस का टिकट है तो चलिए अंदर चलते हैं फिर आपको अंदर का नजारा दिखाते हैं जैसे आप यहां अंदर प्रवेश्च करेंगे तो आपको कुछ इस तरह कि यहां कुछ गाड़ियां खड़ी हुई दिख जाएंगी आसपास ग्रीनरी हर्याली फूल पेड़ पौधे लगे हुए हैं क्लब रेंजर्स का बोर्ड कुछ पौधे आई चलते हैं अंदर यह यहां कुछ गाड़ियां खड़ी हुई हैं एम टीवी मल्टी टेरेंड वीकल क्लब रेंजर्स सीता पूर्ष फिर यह सोर आप देखेंगे कि मैरी जैन पॉर्टी लान कि यहां पर एक लॉन बना हुआ जिसमें आसपास बैटने के लिए बेंचें लगी हुए यहां पर चड़िया वगएरा आप देख सकते हैं कि जिडियों के लिए के अच्छी व्यवस्था की गई है इसमें चड़िया अपना दाना चूग रही हैं कि अब आख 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 अब आख अब आख अब आख अब आख आख ऑजर्चान अब आख आख यह वाच्ग अचुजा आख आख उर्चजा कि अच्छा हुआ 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 है कि दोस्तों कि क्लब रेंजर्स के पार्क में हम लोग आ गए हैं तो यहां जैसे में प्रवेस लिया तो इस और बच्चों के खेलने के जूले बगारा लगे हुए हैं और पीछे आप देखेंगे तो मेरी जैन पार्टी लान बना हुआ है और काफी सुन्दर बगीचा है वो सारा देखते हैं ठीक ठाक है लेकिन भीड बिलकुल नहीं है केवल हमी कुछ लोग हैं यहां पर और शांती है अगर आप थोड़ी देर सांती से बैठना चाहते हैं तो यहां पर कुछ यूनिक कांसेप्ट ओल्ड वाला पुरानी पुरानी लाल्टेन को यहां टांगा गया है जो की प्लास्टिक की है फाइबर से बनी हुई यह यहां पर काफी अच्छा प्लांट लगा हुआ है आइ थेंग यह पहाडी मुझे नाम नहीं इसका पता है लेकिन काफी अच्छा लगता है इसमें कुछ इस तरह कि इसकी पत्तियां है जो बिल्कुल हूबहू प्लास्टिक जैसी मैसूस हो रही है लेकिन यह नेचुरल प्लांट है यह आप देख सकते हैं यहां पर खुबसूरत खुबसूरत प्लांट लगे हुए हैं यह लॉन वेल्वेट के नाम से और यहां कुछ चिडियां चहक रही हैं ग्रीनरी के लिए ग्रीन मैट डाली गई है यह पुराने समय की बैलगाड़ी नैचुरल बैलगाड़ी जो यूज होती थी पहले प्रयोग में लाई जाती थी पहले कुछ इस तरह से बैलगाड़ियां काम में ली जाती थी प्लांटेशन के हिसाब से काफी कुछ बढ़िया हिसाब बनाएं कुछ बदक वगेर हैं तहल दोस्तों काफी अच्छी हवा चल लही है मौसम काफी सुहावना है खिली खिली धूप है मौसम इचडिया पक्षियों के लिए पीने के लिए पानी भी रखा गया इसके विवस्ता है वहां चडिया अन्न दाना खाती है कि अन्न दाना खाती है